दोस्तों स्वागत है आप सबका India number one fantasy cricket Guru YouTube channel पर। गाइस पीएसएल स्टार्ट हो चुका है, जिसका सेकंड मैच आज पेशावर ज़ाल्मी और कराची के बीच में खेला जाएगा। अब पीएसएल का मतलब आप सबको पता है कि पैसे कमाने का सीजन, तो अगर आपको मेरी तरह लाखों रुपए कमाने हैं तो भाई पीएसएल को ऐसे थाम के पकड़ लो, एक भी वीडियो मत छोड़ो, एक भी पोस्ट मत छोड़ो और एक भी मैच मत छोड़ो। तो यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि इस मैच में आज कौन-कौन से प्लेयर हैं जो खेलने के लिए अवेलेबल हैं, जो प्लेइंग इलेवन का हिस्सा बनने वाले हैं, क्योंकि सबसे बड़ी कंफ्यूजन अभी तक यही बनी हुई है कि भाई कौन-कौन से प्लेयर पाकिस्तान पहुंच गए हैं। तो यहां पर मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से प्लेयर इस मैच को खेलने के लिए अवेलेबल है, कहां पर यह मैच खेला जाएगा, कितना स्कोर बनेगा, कितने विकेट गिरेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट कौन रन बनाएगा, कौन विकेट निकालेगा, जिससे कि इस मैच में आप एक अच्छी टीम बना करके लाखों विन कर सको, जैसे कि मैं रोजाना विन कर रहा हूं। अभी अगर मैं कल की बात करूं तो जो लोग मेरे साथ टेलीग्राम पर जुड़े हुए हैं, मैंने प्रूफ टेलीग्राम पर डाले हुए हैं, तो कल मैंने Dream11 पे जितने मैच खेले, जितनी लीग ज्वाइन करी, सारी की सारी विन करी है। एग्जाम्पल के लिए आप यहां पर देख सकते हो, ये Ireland women versus England women का वर्ल्ड कप का मैच है। इसमें मैंने एक लाख चार हजार रुपए, कितने एक लाख चार हजार रुपए Dream11 पे इन्वेस्ट किए और दो लाख सत्तर हजार रुपए की विनिंग करी है। डेढ़ लाख से ज्यादा का प्रॉफिट सिर्फ एक मैच में मैंने Dream11 पे कमाया है। इसके अलावा बाकी के जो दूसरे मैच है उनमें अलग से कमाया है। तो अगर आपको ऐसे ही कमाना है, ऐसे ही प्रॉफिट कमाना है, तो भाई पूरा वीडियो देख लेना। पूरे वीडियो में एक एक चीज मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा प्लेयर क्या करेगा, किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है। उसके बाद फिर जो आपकी टीम बनेगी आप किसी को भी इजीली हरा दोगे। और मेरे हिसाब से सभी लोग जीतने के लिए आए तो पूरा वीडियो जरूर देखेंगे। और गाइस खेलना कहां पर है, सबसे बड़ा क्वेश्चन आपका यही होता है, खेलना कहां पर है, प्रॉफिट कहां पे कमाएं। तो भाई जहां मैं खेल रहा हूं, मैं सारा पैसा Dream11 पे इन्वेस्ट कर रहा हूं, क्योंकि यहां पर एंट्री फीस सबसे कम है, कंपटीशन उससे भी ज्यादा कम है। अगर आप एक एवरेज टीम बनाते हो तो एवरेज टीम से भी आप यहां पर ढेर सारा पैसा कमा सकते हो। रीजन, रीजन भाई यहां पर आपका टाइम सेव होता है। आप सब सुनते आ रहे हो कि टाइम इज मनी, और यही Dream11 भी बोलता है। आपको पता है आप Dream11 वगैरह पर जब टीम बनाते हो तो जितना टाइम आप टीम बनाने के लिए देते हो उतना ही टाइम आपने लीग ज्वाइन करने के लिए भी देना होता है, क्योंकि वहां पर एक एक क्लिक में अलग अलग लीग ज्वाइन होती है। यहां पर क्या है, आप 30 मिनट में से 29 मिनट आप टीम बनाने के लिए दे दो और एक मिनट में एक ही क्लिक में आप 200 लीग ज्वाइन कर लो, ठीक है ना। तो जितना टाइम आपके पास होगा उतना आप अच्छे से सोच करके अच्छी टीम बना पाओगे। और यही रीजन है मेरा, मैं Dream11 पर लाखों विन कर रहा हूँ। तो अगर आप भी मेरी तरह विन करना चाहते हो तो भाई डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में Dream11 का लिंक है, जाकर डाउनलोड करो, डिपॉजिट करो, खेलना स्टार्ट कर दो। आजकल तो पूरा इंडिया Dream11 पे खेल रहा है। और हाँ, जैसा कि मैं आपको बोल रहा हूँ, कि भाई यहां पर वीडियो में सारी चीजें बता दूंगा, कौन रन बनाएगा, कौन विकेट निकालेगा, बट फाइनल टीम टॉस के बाद ही बननी है, क्योंकि प्लेइंग इलेवन टॉस के बाद ही कंफर्म होगी और पिच रिपोर्ट जो है वो भी टॉस के बाद ही कंफर्म होगी। तो जिस टीम के साथ मैं ये विन कर रहा हूं, जिस टीम के साथ मैं रोजाना प्रॉफिट कमा रहा हूं, वो फाइनल टीम अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको मेरा Telegram चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। Fantasy cricket guru Telegram channel है, आठ लाख इकसठ हजार लोगों ने ज्वाइन किया हुआ है। कितने लोगों ने? आठ लाख इकसठ हजार, जिनको रोजाना फ्री में टीम मिल रही है, फ्री में गिवअवेज मिल रहे हैं और रोजाना ये लोग लाखों विन कर रहे हैं। तो अगर आपको भी इनकी तरह विन करना है तो छोटा सा काम करना होगा। क्या भाई, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, कमेंट सेक्शन में जाओ, दोनों जगह मैंने Telegram चैनल का लिंक दे रखा है। अगर आपके फोन में टेलीग्राम नहीं है तो टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कर लो और डाउनलोड करके मेरे लिंक से जाओगे तो सीधे fantasy cricket guru Telegram channel पर पहुंच जाओगे। नीचे ज्वाइन का बटन होगा, ज्वाइन कर लेना। ये काम जरूरी है, अब भी क्या अभी ज्वाइन कर लो, बाद में पूरा वीडियो देख लेना। एक बार ज्वाइन होने के बाद आपको फ्री में टीम मिलेगी, फ्री में टिप्स मिलेंगे, फ्री में गिवअवेज मिलेंगे और मेरे विनिंग प्रूफ मिलेंगे। कोई बात फिर पैसा ही पैसा है। और बाई चांस अगर लिंक से ज्वाइन ना हो तो आप टेलीग्राम पे सर्च करना fantasy cricket guru, blue tick verified channel है, आपको मिलेगा, ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूँ ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं कराए तो अब भी डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में जाकर ज्वाइन कर लो। अब गाइस बात कर लेते हैं मैच के बारे में। तो ये मैच कराची में खेला जाएगा। कल का मैच मुल्तान में खेला गया था, एक सौ पिछहत्तर बने, एक रन से चेज वाली टीम हार भी गई। बट ये मैच कराची में खेला जाएगा, वेदर क्लियर होगा। बाकी जो पिच है ना भाई, ये बैट्समैन के लिए जन्नत की तरह है। यहाँ पर 200 प्लस 200 प्लस बनते चले जाते हैं। तो अच्छी विकेट है बैटिंग के लिए, और जो विकेट गिरेंगे उसमें पेसर्स को थोड़े से एक्स्ट्रा विकेट मिलेंगे, बाकी स्पिनर्स भी यहाँ पर अच्छे खासे विकेट निकालते हैं। आगे मैं आपको सारी चीज़ें दिखा देता हूँ जिससे कि आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि पिच कैसा बिहेव करने वाली है। अब मैं अगर पिछले 10 मैचों की बात करूँ जो कि इंटरनेशनल के यहाँ पर खेले गए हैं, तो 188 का एवरेज स्कोर है। 188 का एवरेज स्कोर आप समझ रहे हो, लगभग हर मैच में 190 बनना। और इसमें से भी आप देखोगे पहले बैटिंग वाली टीम ने 7 जीते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर पिछले 10 मैचों की, तो एक भी मैच में 150 से कम नहीं बना है। तो इससे आप समझ सकते हो कि यहाँ पर अच्छे खासे रन बन जाते हैं। अब गाइस आगे बात करें डी ट्वेंटी लीग के मैचेस की, तो उनचास में से 17 बैटिंग वाली टीम ने जीते हैं, 32 चेज वाली टीम ने जीते हैं, मतलब कि 32 डबल मैच जीत रही है। मतलब जो चेज करेगी उसके जीतने के चांस थोड़े ज़्यादा होंगे। अगर स्कोर की बात करें तो एक तो बेहतर है, और यहाँ पर आप देखोगे तो 190 के ऊपर 16 बार बना है, मतलब 32 में से आधे टाइम 190 के ऊपर स्कोर गया है। तो आप देख सकते हो कितने अच्छी यहाँ पर बैटिंग विकेट है। अब गाइस बात करें हम पिछले 4 मैचों की, जिससे कि आपको थोड़ा और अच्छे समझ में आ जाएगा पिच का। तो लास्ट मैच पाकिस्तान इंग्लैंड के बीच में खेला गया, एक सौ छियासठ रन है पाकिस्तान की टीम ने, और इंग्लैंड ये मैच बदकिस्मती से हार गई थी। एक टाइम पे लग रहा था कि इंग्लैंड इजीली ये मैच जीत रहा है, बट लास्ट के 3-4 ओवर में पाकिस्तान की जो बॉलिंग हुई थी इंग्लैंड को ऑल आउट कर दिया था।
ये मैच जिन्होंने देखा होगा उनको याद होगा। उसके पहले मैच खेला गया इंग्लैंड पाकिस्तान के बीच में। इंग्लैंड की टीम ने 221 बनाए, बड़ा स्कोर, और पाकिस्तान की टीम सिर्फ एक सौ अट्ठावन बना पाई। ये ठीक है, 220 का है, ये 199 का स्कोर है। 200 का टारगेट पाकिस्तान को मिला और पाकिस्तान ने टारगेट बिना विकेट खोए चेज कर लिया रिजवान और बाबर की जोड़ी ने। तो आप देख सकते हो कितने इजीली यहाँ पे बैटिंग हो रही है। पाकिस्तान की टीम ने इससे पहले एक सौ अट्ठावन बनाया, इंग्लैंड की टीम ने ये मैच छह विकेट से जीत लिया। तो अच्छे खासे स्कोर बन रहे हैं, बाकी चेज भी हो रहे हैं, तो उसी के हिसाब से आपने टीम <laughs> बनानी है। अब गाइस बात करें पिछले चार मैचों की कि भाई पिछले चार मैचों में विकेट किसको क्या मिले हैं। पेसर्स को मिले पच्चीस विकेट और स्पिनर्स को मिले चौदह विकेट, मतलब स्पिनर्स को भी अच्छे खासे विकेट यहाँ पे मिले हैं। अगर हम बात करें हेड टू हेड की तो पेशावर ज़ालमी की टीम काफ़ी आगे है और इस सीजन में भी पेशावर ज़ालमी की टीम कराची से बहुत ज़्यादा मजबूत है, तो उसी को देखते हुए आपने टीम बनानी है। पिछले चार मैच लगातार पेशावर की टीम ने जीते हैं। अब गाइस आगे हम बात करें पिछले हेड टू हेड मैचों की तो लगातार पेशावर की टीम आपको जीतते दिख रही है, बावजूद इसके कि कराची के लिए बाबर आजम हर मैच में हाफ सेंचुरी बनाते थे। अभी तो खैर वो कराची के अगेंस्ट खेलेंगे पेशावर के लिए, बट इसके पहले जो तीन मैच खेले गए हैं तीनों में लगातार आपके बाबर आजम ने हाफ सेंचुरीज बनाई है। तिरपन रन, नाइनटी not out, उनसठ रन, ठीक है। अब उल्टा हो गया है, अब ये बंदा जिस टीम के लिए रन बनाता था उसी के अगेंस्ट खेलेगा पेशावर की तरफ से। जैसे बाबर इस टीम में गए हैं वैसे ही मलिक इस टीम में आए हैं, तो मलिक भी बाबर की तरह ठीक ठाक स्कोर करते हैं कराची के अगेंस्ट, बट अभी फिलहाल ये कराची में खेलेंगे, ठीक है। तो दो प्लेयर रेगुलर परफॉर्म करते हैं, बट अभी टीमें चेंज हो गई हैं। और उसके बाद बात करें एक और की तो आपको आपके वहाब रियाज रेगुलर विकेट निकालते हुए दिखेंगे। दो विकेट यहाँ पे ले रहे हैं इस मैच में, दो विकेट यहाँ पे ले रहे हैं, तीन विकेट यहाँ पे ले रहे हैं। तो रियाज, बाबर और मलिक तीनों कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहे हैं पिछले चार मैचों में। अब आगे मैं आपको दिखा देता हूँ कि भाई मैच कौन सी टीम जीतेगी। तो ऑन पेपर्स आपको पेशावर की टीम बहुत मजबूत नजर आएगी और मेरे हिसाब से पेशावर की टीम इस मैच को जीतनी भी चाहिए, तो उसी के अकॉर्डिंग हमने टीम बनानी है। अब गाइस बात करें प्लेइंग इलेवन की, तो एक चीज़ मैं आपको बताते चलूँ कि अभी इस मैच में प्लेइंग इलेवन को लेकर बहुत सारी कंफ्यूजन हैं। जैसा कि आपके जिमी निशाम, जिमी निशाम आप सबको पता है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो जिमी निशाम ट्रैवल करके कतर पहुंचे हैं और पाकिस्तान पहुंचते पहुंचते उनको मॉर्निंग हो जाएगी। अब मॉर्निंग में पाकिस्तान पहुंचेंगे, पूरी नाइट ट्रैवल किया है, तो मेरे हिसाब से शायद उनको रेस्ट दिया जाएगा, खेलेंगे नहीं। तो इसी तरीके से प्लेयर पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। तो जो फाइनल प्लेइंग इलेवन है वो तो भाई टॉस के टाइम पे ही पता चलेगी। अभी इन्होंने शकीबुल हसन को भी साइन किया है। अब शकीबुल हसन पाकिस्तान पहुंचे नहीं पहुंचे उसकी मैंने बहुत कोशिश की कि न्यूज़ निकाल लूँ, बट नहीं मिल पाई।
ठीक है। तो इसलिए अगर आपको फाइनल प्लेइंग इलेवन चाहिए, फाइनल आपको टिप्स चाहिए, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम पे फॉलो करना होगा, टेलीग्राम मेरा ज्वाइन करना होगा। फिलहाल जो मेरे हिसाब से इनकी प्लेइंग इलेवन होनी चाहिए उसमें मोहम्मद हारिस और बाबर आजम ओपनिंग करेंगे, उस बाद टॉम है, फिर रोमन पावेल है और रुदरफोर्ड है, ये सारे प्लेयर अवेलेबल हैं, ठीक है। उसके बाद दानिश अजीज़ हैं, आमिर जमाल हैं, वहाब रियाज हैं, सलमान इरशाद हैं, उस्मान कादिर हैं और हेड जैगलू हैं। ये इनकी प्लेइंग इलेवन होगी। इसमें शायद एक आधी चेंज आपको देखने को मिल सकता है, जैसे हेड जैगलू को ड्रॉप करके ये शायद आपके किसी अच्छे स्पिन बॉलर को ला सकते हैं और आपके आमिर जमाल या दानिश अजीज़ को ड्रॉप करके हारिस सोहेल को ला सकते हैं। तो ये चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। अब गाइस इस टीम में आप देखिएगा ये सारे के सारे इनके राइट हैंड बैट्समैन हैं टॉप ऑर्डर में, बीच में दो लेफ्टीज आ जाते हैं। अगर हारिस सोहेल खेलते हैं तो फिर वो चीज़ वही हो जाएगी। अब गाइस इस टीम में से हम बात करें बॉलर्स की तो इनके पास तीन पेसर्स हैं, सलमान, वहाब और आमिर जमाल। उस्मान कादिर और हेडजेगलू स्पिनर हैं, ठीक है, दोनों लेग स्पिनर हैं। हेडजेगलू अगर नहीं खेलते कोई दूसरा स्पिनर खेलता है तो वो शायद left arm off break bowler आएगा, तो जो भी होगा मैं आपको बता दूंगा। अब गाइस इस टीम में से मेरी टीम में कौन कौन से प्लेयर होंगे, तो भाई देखो ये टीम मजबूत टीम है। आपके हारिस और बाबर ओपनिंग करेंगे, उस बाद टॉम कैडमोर है, रोमन पावेल है, तो काफ़ी मजबूत बैटिंग लाइनअप है। फिर आपके रुदरफोर्ड है, ये भी ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं। दानिश अजीज़, इनसे ज़्यादा उम्मीद आप कर नहीं सकते। आमिर जमाल बैटिंग तो उतनी अच्छी नहीं है, बाकी बॉलिंग ठीक ठाक कर लेते हैं। वहाब रियाज टॉप की बॉलर हैं, सलमान इरशाद अच्छे खासे बॉलर हैं। उस्मान कादिर पाकिस्तान के उभरते हुए सबसे टॉप के लेग स्पिनर्स में से एक है और पीटर हेडजेगलू को आपने बिग बैश लीग में देखा ही है। तो इस टीम में से मेरी टीम में जो प्लेयर होंगे, मैं आपके हारिस के साथ जाऊंगा, बाबर के साथ जाऊंगा और इसके बाद मैं रोमन पावल के साथ जाऊंगा। आप रोमन और कैडमोर इनमें से किसी के साथ जा सकते हो, दोनों को लेना थोड़ा सा रिस्की होगा। फिर मैं जाऊंगा वहाब रियाज के साथ में, सलमान इरशाद के साथ में, उस्मान कादिर के साथ में। <clears throat> छः प्लेयर मैं इस टीम की तरफ से लेने वाला हूँ। आप चाहो तो सात भी ले सकते हो, सातवें के लिए फिर आप चार बैट्समैन लेना, बट मैं तो कहूँगा तीन ही बैट्समैन काफ़ी है, तीन आप बॉलर ले लीजिए। अब गाइस आगे हम बात करें कि मैं क्यों किस प्लेयर को ले रहा हूँ। मोहम्मद हारिस बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा बीपीएल में, इस टीम के आगे एक ही मैच खेला, उनचास बनाए और हार्ड हिटर बैट्समैन है, तो टीम में लेना बनता ही है ऐसी बैटिंग पिच पे। बाबर आजम कंसिस्टेंटली परफॉर्म करते हैं, इस ग्राउंड पर साठ का एवरेज है, हेड टू हेड खेला नहीं है क्योंकि इसी टीम के लिए खेलते आए हैं। टॉम कैडमोर ठीक है, रिसेंट परफॉर्मेंस, और इस ग्राउंड पर बाईस का एवरेज है, इस टीम के अगेंस्ट एक ही मैच खेला है। रोमन पावेल तीस रन, तैंतीस रन, इक्कीस रन, चौंतीस रन, काफ़ी अच्छा यूएई इनका चल रहा था और हेड टू हेड में हालांकि अभी तक आउट हुए नहीं है। इस ग्राउंड पर आठ का एवरेज है, बहुत ख़राब है। रुदरफोर्ड सैंतीस दो पचास चौदह चार, ये इनका यू टी ट्वेंटी लीग का परफॉर्मेंस है और हेड टू हेड में कोई बड़ा परफॉर्मेंस अभी तक आया नहीं है। हालांकि नोट आउट नोट आउट दिखने की वजह से आपको बयालीस का एवरेज दिख रहा है और इस ग्राउंड पर ठीक ठाक इनका सत्तर का एवरेज है, वो भी सिर्फ एक मैच की वजह से बना है जिसमें उन्होंने सत्तर नोट आउट बनाए थे। तो ये होगी बात आपके बैट्समैन की। अब इसके बाद दानिश अजीज़ है, इनका कोई बड़ा परफॉर्मेंस आपको दिखेगा नहीं। नेशनल टी ट्वेंटी कप जो कि इनका घरेलू टी ट्वेंटी कप होता है उसमें भी कोई बड़ा परफॉर्मेंस आया नहीं है। जीरो रन, उन्नीस रन, एक विकेट, उन्नीस रन, एक रन, चार रन।
तो इनसे अच्छा ऑप्शन मेरे को दिख रहा है कि मैं शायद हारिस सोहेल को खिला लूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आमिर जमाल है, इंग्लैंड के अगेंस्ट एक रन, एक विकेट दस रन। उस पहले नेशनल टी ट्वेंटी कप में एक विकेट एक विकेट और तीन विकेट एक विकेट ठीक ठाक है, रन भी बनाए, कभी सैंतालीस कभी पैंतीस कभी बीस। उसके बाद वहाब रियाज है, रेगुलर विकेट निकाले बी पी एल में और इस टीम के अगेंस्ट पंद्रह मैचों में उन्नीस विकेट निकाले हुए, काफ़ी अच्छा है। इस ग्राउंड पर भी सत्ताईस मैचों में उनतीस विकेट लिए, तो काफ़ी एक्सपीरियंस्ड कैप्टन है अपनी टीम के। उसके बाद सलमान इरशाद है, बी पी एल ठीक ठाक इनका रहा, हेड टू हेड में तीन में तीन और ग्राउंड पर भी तीन में तीन, तो बड़ा परफॉर्मेंस आया नहीं अभी तक इस ग्राउंड और इस टीम के अगेंस्ट। उस्मान कादिर बीपीएल बीपीएल इन्होंने लास्ट खेला और पाँच मैचों में पाँच विकेट निकाले, हेड टू हेड में तीन में दो मैचों में तीन विकेट और इस ग्राउंड पर बीस मैचों में सोलह विकेट, बहुत ज़्यादा विकेट मिले नहीं है। बाकी लेग स्पिनर है, अच्छे फॉर्म में है तो आप ले सकते हो। देखो मैं बोल रहा था कि आपको पीटर हेडजेगलू जो लेग स्पिनर है उनकी जगह पर आपके Mujeeb Rahman right arm off break bowler हैं, ये खेल सकते हैं, अच्छा ऑप्शन है, अवेलेबल भी है तो आप खिला सकते हो, एक्सपीरियंस बॉलर हैं। हसीबुल्ला है, हसीबुल्ला का कोई बड़ा परफॉर्मेंस आया नहीं है। उसके बाद भानुका राजपक्षा है, खेल सकते हैं बट थोड़ा सा मेरे हिसाब से रिस्की चांस है, आप अगर खिला रहे हो तो आपको रदरफोर्ड को ड्रॉप करना पड़ेगा। हारिस सोहेल है, मैं आपको बोल ही रहा हूँ कि हारिस सोहेल को आप दानिश अजीज के यहाँ पर खिला लो, क्योंकि नेशनल टी ट्वेंटी कप इनका बहुत अच्छा गया है, सैंतालीस रन, बावन रन, अठारह रन, उनतालीस रन, दो विकेट, चौंतीस रन, काफ़ी अच्छा इनका परफॉर्मेंस रहा, तो उसकी बेस पे इनको आप ट्राई कर सकते हो। सईम अयूब शायद खेलेंगे नहीं, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है। उसके बाद आ जाते हैं आपके जिमी निशाम जो कि अभी ट्रैवल कर रहे हैं, मॉर्निंग में पहुंचेंगे, उसके बाद खेलते हैं नहीं खेलते वो एक बड़ी कंफ्यूजन होगी। फिर रिचर्ड ग्लीसन है, ये भी शायद नहीं खेलेंगे, और सुफियान मुकीम है, इनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा था पीसीबी एसोसिएशन टी ट्वेंटी में, बट मेरे हिसाब से इनको जगह नहीं मिलेगी। अरशद इकबाल है, ये भी शायद ना खेल पाएँ। हेड जेगलू दो मैचों में अच्छा किया बिग बैश लीग में, बाकी उसके अलावा फ्लॉप ही चले थे। खुर्रम शहजाद कोई बड़ा इनका विकेट आया नहीं अभी तक। तो ये हो गई आपके पेशावर ज़ालमी की टीम। बाकी इसके अलावा आपके शकीब अल हसन को भी इन्होंने साइन किया है, अगर वो खेलेंगे तो टॉस के टाइम में पता चल जाएगा, और वो मस्ट है, वो पिक होंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी अच्छे होंगे। अब बात करें कराची की टीम की, तो इसमें शर्जील खान, हैदर अली, मोहम्मद अखलाक, Matthew Wade, Shoaib Malik, Qasim Akram, Ben Cutting, James Fuller, Imad Wasim, Andrew Tye और मोहम्मद आमिर, ये इनकी प्लेइंग इलेवन का हिस्सा होंगे, जिसमें चार फॉरनर हैं। अब गाइस अगर हम बात करें इनके बॉलिंग अटैक की, तो इनके पास जेम्स फुलर या फिर इनकी जगह पर कोई दूसरा पेसर, फिर यहाँ पर आपके एंड्रू टाई हैं और मोहम्मद आमिर हैं, ये इनके तीन पेसर अटैक होंगे। Imad Wasim left arm off break bowler हैं, सामने बहुत सारे राइट हैंडर हैं तो ऑब्वियस सी बात है ओपनिंग से बॉलिंग कराएंगे। बैन कटिंग और आपके अकरम, ये इनको असिस्ट करेंगे, ये पेस में असिस्ट करेंगे, ये स्पिन में असिस्ट करेंगे। बाकी शोएब मलिक को भी ओवर मिल सकते हैं। अब गाइस इस टीम में से कौन कौन से प्लेयर होंगे, वहाँ से मैंने छः लिए हैं तो यहाँ से पाँच लेने पड़ेंगे। तो इधर मैं जाऊँगा आपके शर्जील खान के साथ में।
फिर मैथ्यू वेड, शोएब मलिक। अब मैं जाऊंगा आपके कहाँ, आपके एंड्रयू टाई और मोहम्मद आमिर के साथ में। इमाद वसीम, देखो अगर मैं इमाद को ले रहा हूँ तो फिर मुझे शर्जील और आपके मैथ्यू वेड में से किसी को ड्रॉप करना पड़ेगा, और मुझे ड्रॉप करना पड़ेगा तो फिर शायद मैं शर्जील को ड्रॉप करूँगा। अभी कंफर्म नहीं है, बाकी कंफर्म आपको टेलीग्राम पर टॉस के टाइम पर हो ही जाएगा। तो ये मेरे प्लेयर है जिनको आज मैं पिक करने वाला हूँ। अब गाइस मैं क्यों किसको ले रहा हूँ आपको दिखाता हूँ। शर्जील खान कोई बड़ा परफॉर्मेंस आया नहीं है, इसीलिए मैं इनको ड्रॉप करने के बारे में सोच रहा हूँ। हैदर अली अभी तक फ्लॉप ही चल रहे हैं, वर्ल्ड कप में फ्लॉप रहे, ट्राई सीरीज़ में फ्लॉप रहे, बीपीएल में फ्लॉप रहे, और मोहम्मद अखलाक है, ठीक है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आया नहीं है। और मैथ्यू वेड है, इनका ठीक ठाक रहा साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग, और हालांकि बड़ा परफॉर्मेंस आया नहीं। शोएब मलिक, इनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक चल रहा था बीपीएल में, दो मैचों में नॉट आउट इन्होंने अच्छी नहीं के लिए, तीन में फ्लॉप भी रहे। इस टीम के आगे सैंतीस का एवरेज है, काफ़ी अच्छा है, और इस ग्राउंड पर उनचास का एवरेज है, तो मलिक काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे। Qasim Akram right arm off break bowler, अच्छे ऑलराउंडर हैं, हाफ सेंचुरीज मारी है नेशनल टी ट्वेंटी कप में, आप ट्राई कर सकते हो। बैन कटिंग बॉलिंग से उम्मीद मत करना, बैटिंग भी उतनी अच्छी नहीं करते, तो अगर टीम ड्रॉप कर लेगी तो वो भी एक अच्छा डिसीजन ही होगा। आपके जेम्स फुलर हैं, इनका कोई बड़ा परफॉर्मेंस आया नहीं साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग में। Imad Wasim regular wicket taking ball रहे हैं, चाहे बीपीएल हो, चाहे बीबीएल हो, चाहे पीएसएल हो। अब गाइस उसके बाद बात करें एंड्रू टाई की, तो इन्होंने रेगुलर विकेट निकाले हैं बिग बैश लीग में और पहली बार खेलेंगे इस टीम के अगेंस्ट। मोहम्मद आमिर बीपीएल काफ़ी अच्छा रहा इनका, हर मैच में इनको विकेट मिले हैं और इस टीम के अगेंस्ट भी ठीक ठाक विकेट लिए हुए हैं इस ग्राउंड पर। आप देखो सत्रह मैचों में पंद्रह विकेट लिए, इनकी शान के थोड़ा सा कम है बट ठीक ठाक है। अब आपके एडम रॉसिंगटन आ जाते हैं, जेम्स विंस आ जाते हैं, ये कि अवेलेबल है, इरफान है, फिर आपके ताहिर ताहिर है, फिर आपके आमिर यामीन है, तो ये शायद खेलेंगे नहीं। अब गाइस आगे आपके इमरान ताहिर हैं, तबरेज़ शमशी हैं, तबरेज़ शमशी अवेलेबल है, खेल सकते हैं और प्लेइंग इलेवन का हिस्सा भी होंगे। मीर हमजा है, मोहम्मद उमर है, मूसा है, फिर आपके फैसल अकरम है। तो ये हो गई आपके कराची की प्लेइंग इलेवन। अब गाइस प्लेयर वाइज मैंने आपको समझाया कि कौन कितना इंपॉर्टेंट है, किसको टीम में रखना है। बाकी देखो अगर आपको मेरी फाइनल टीम चाहिए साथ में लाखों विन कर रहा हूँ तो भाई आपको उसके लिए टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में लिंक है, लिंक से जाओगे ज्वाइन कर लोगे, कोई आपको मेहनत नहीं करनी। अब यहाँ पर बात करूँ मेरी टीम की जो इस वक्त मैंने बनाई हुई है, <coughs> तो इसमें मैंने हारिस को और वेड को विकेट कीपर लिया हुआ है। बैटिंग में बाबर आजम है, पॉवेल है, शोएब मलिक है। आप चाहो तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बैट्समैन ट्राई कर सकते हो, ठीक है, जैसे कि शर्जील को आप ले सकते हो। ऑलराउंडर मैंने इमाद वसीम को लिया हुआ है। बॉलिंग में मैंने उस वहाब रियाज, उस्मान कादिर, सलमान शाह तीनों पेस अटैक जो हैं पेशावर के तीनों को लिया हुआ है। और इधर से मैंने मोहम्मद आमिर और एंड्रू टाई को लिया हुआ है। पाँच और छः का मेरा कॉम्बिनेशन है। कैप्टन इसमें आपके पास बाबर आजम बहुत ही चॉइस होंगे, उसके बाद इमाद वसीम वाइस कैप्टन के लिए काफ़ी अच्छे हैं, और अगर शकीबुल हसन खेलते हैं तो वो सबसे बेस्ट चॉइस होंगे। तो गाइस उम्मीद करता हूं कि आपको एक एक चीज़ समझ में आ गई होगी। बाकी फाइनल टीम के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लो। अब क्या सोच रहे हो भाई, वीडियो खत्म हो गया, डिस्क्रिप्शन में जाओ, कमेंट सेक्शन में जाओ, टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, या फिर टेलीग्राम पर सर्च करके Fantasy Cricket Guru ज्वाइन कर लो। तो चलिए मिलते हैं टेलीग्राम पर, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।